स्थिति पूरी तरह डमाडोल है, वेंटिलेटर पे सरकार है। देखिएगा चौबीस आते आते दोनों चुनाव आम चुनाव के साथ ये भी चुनाव मुझे लगता है ये करा देंगे। उनको तय था कि माननीय मुख्यमंत्री जी खुद से वो संभालेंगे, तो ये lalan singh का समझदारी का ये साथ साथ रहे। nitish kumar तो वही है, मुख्यमंत्री आज भी हैं, पहले भी थे और पहले भी रह चुके राष्ट्रीय अध्यक्ष। तो ये जो बना फटाका छोड़ा गया है और गुलाल लगाया गया है वो lalan singh के लिए लगाया गया है।
जी, दोबारा बने हैं ये। जी बिल्कुल। ललन। नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews, मैं हूं प्राची सिंह। lalan singh आज इस्तीफा दे दिए, जिसकी अफवाह कुछ दिन पहले से चल रही थी। जब से जब से कैबिनेट की बैठक हुई तब से अफवाह चल रही थी। तो आज उन्होंने कार्यकारिणी की बैठक में nitish kumar के समक्ष उन्होंने इस्तीफा दे दिया। यही बात पे हम आरएलजेडी के प्रदेश महासचिव हेमंत कुमार से बात करने आए। सबसे पहले तो आपका स्वागत है सर।
नमस्कार, धन्यवाद।
तो क्या इसो इसे आप किस रूप में देख सकते हैं?
नहीं, हम आपके ही चैनल पे दो दिन पहले बतला चुके हैं, lalan singh इस्तीफा दे चुके हैं, बस केवल फॉर्मेलिटी निभा रहे हैं।
जी बिल्कुल,
आज मीटिंग होगा और उनके मीटिंग में वो था कि फॉर्मेलिटी पूरा करना था और नए अध्यक्ष का नाम, ये परिपाटी है कि पुराने अध्यक्ष घोषणा करते हैं जाने से पहले कि आप हमारे नए अध्यक्ष का नाम प्रपोज करते हैं और वो फिर पुराने अध्यक्ष अपना पदभार उनको देते हैं।
फॉर्मेलिटी पूरा
यही चीज़ हुआ, ये पहले से ही तय था कि lalan singh जाने वाले हैं और ये जदयू का पुराना बना हुआ है। कोई भी राष्ट्रीय अध्यक्ष आप याद कर लीजिए, चाहे जॉर्ज फर्नांडिस हो, शरद यादव हो, पिछले जो थे आर सी पी सिंह हैं, आर सी पी सिंह का झुकाव था भाजपा के तरफ, वो पूरे पार्टी को लेके जाना चाहते थे, पार्टी नहीं गए, आरसीपी चले गए।
जी बिल्कुल जाना चाहते
lalan singh के बारे में कहा जाता है कि इनका झुकाव है आरजेडी की तरफ, पूरे पार्टी को उधर मर्ज करना चाहते थे। निश्चित समय पे nitish kumar जी को पता चला तो उन्होंने उनको ही साइड कर दिया। तो ये तो सब जान रहा है, बच्चा बच्चा जान रहा है।
नहीं, ये नाराजगी जताई जा रही थी, लेकिन कल पदाधिकारियों की जब बैठक थी तो बैठक से पहले एक घंटा तक उन्होंने एक साथ बात की और साथ ही साथ एक गाड़ी से वो वहाँ बैठक में सम्मिलित हुए। इससे पहले नाराजगी खत्म हो गई थी। इसे आप किस
नहीं नहीं, ये नाराज़गी ख़त्म नहीं हुई थी, दिखाया जा रहा था। और ऐसे भी जब उनको तय था कि माननीय मुख्यमंत्री जी खुद से वो संभालेंगे, तो ये lalan singh का समझदारी का ये साथ साथ रहे, अलग अलग नहीं लड़े।
हम्म अच्छा,
वो पता था कि हमको त्याग पत्र देना ही है।
मतलब कि वो एक घर में चार भाई रहते हैं, लोगों को अगर बाहर से आते हैं तो उन्हें पता नहीं चलता। वही बात यहाँ भी हुआ, दिखाया गया।
ये दिखाया गया जिस तरह जदयू में है कि ये सब हम एक हैं, लेकिन जदयू टूट है, जदयू के अंदर कुछ बचा नहीं है, सब लोग जान रहे हैं।
जी
और ये सब शुरुआत है, कुछ दिन में देखिएगा जदयू बिखर जाएगा पूरी तरह। इसी बिखराव को समेटने का अंतिम कोशिश है माननीय nitish kumar कर रहे हैं, खुद वो उसके अध्यक्ष बने। क्या उनके पार्टी में कोई और दूसरा आदमी नहीं था? इतने सालों से पार्टी चल रही है, क्या जरूरत पड़ा एक मुख्यमंत्री को कि वापस, जो कि कई आ, मुझे लगता है चार पांच टर्म पहले ही राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे, अभी क्या जरूरत पड़ गया उनको कि वापस खुद को उनको हाथ में लेना पड़ा पदभार?
तो कहीं ना कहीं सोचने वाली बात है,
और जदयू दफ्तर में लोग गुलाल लगा रहे थे, पटाखे छोड़ रहे थे, मिठाई एक दूसरे को खिला रहे थे, उत्साह दिख रहे थे उनके जो कार्यकर्ता हैं कि nitish kumar अपने पद संभाल रहे हैं। पद संभालने के बाद वो काफी lalan singh अच्छे नहीं कर रहे थे क्या इस
ये सोचने वाली बात है। और जदयू के कार्यकर्ताओं से पूछना पड़ेगा कि फटाके किसके लिए छोड़ा जा रहा था।
nitish kumar आ गए हैं इसलिए।
nitish kumar तो पहले से हैं, nitish kumar कब से मुख्यमंत्री हैं, उनके लिए नया नहीं है।
जी बिल्कुल, वो तो है ही है।
कहीं ये lalan singh को जाने का तो नहीं था पटाखा और गुलाल।
जी
nitish kumar तो वही है, मुख्यमंत्री आज भी हैं, पहले भी थे और पहले भी रह चुके राष्ट्रीय अध्यक्ष। तो ये जो बना फटाखा छोड़ा गया है और गुलाल लगाया गया है वो lalan singh के लिए लगाया गया है।
जी, दोबारा बने हैं ये। जी बिल्कुल, ललन
तो जदयू के अंदर देख लीजिए कितनी खुशी हुई lalan singh के जाने से, बाकी लोगों का क्या हाल होगा। दूसरे राष्ट्रीय अध्यक्ष इनको नहीं मिले, मजबूरी में खुद आना पड़ा। तो जदयू का स्थिति देख लीजिए संगठनात्मक क्या है अभी।
मतलब चुनाव आते आते ये लोग
चुनाव तो मेरा जो है, और पहले भी हमने आपसे डिस्कस किया है कि आप इंतज़ार नहीं कीजिए 2025 का, 2024 तक ये फिर से हो जाएगा चुनाव।
जी बिल्कुल, कहीं ना कहीं आपके पार्टी के ही लोग, मतलब खरमास, सम्राट चौधरी बोल रहे थे खरमास से पहले इनकी पार्टी टूट जाएगी, आपको क्या लगता है?
पार्टी टूटी तभी तो राष्ट्रीय अध्यक्ष चेंज करना पड़ा।
टूटी, हाँ, इसके बाद भी आप बोल रहे हैं कि जदयू में दरार फिर से फूट है।
फूट है नहीं, ठीक है, फूट टूट टूटा हुआ तो पूरी तरह है, उसको संभालने के लिए वापस एक अंतिम कोशिश कर रहे हैं माननीय मुख्यमंत्री, खुद आए हैं सामने कि हम इसको संभाल सके।
जी बिल्कुल। हम्म, हम्म। क्या वो संभालने लायक है, संभाल सकते हैं?
अगर संभालने लायक रहता तो कोई दूसरा राष्ट्रीय अध्यक्ष बना देते, इतना अगर बिगड़ा हुआ नहीं स्थिति रहता तो स्थिति पूरी तरह डमाडोल है, वेंटिलेटर पे सरकार है। देखिएगा 24 आते आते दोनों चुनाव आम चुनाव के साथ ये भी चुनाव मुझे लगता है ये करा देंगे।
चलिए धन्यवाद। तो जैसा कि आपने सुना कि यहाँ पे जो कार्यकर्ताओं में जो उल्लास थी वो lalan singh को हटने से उल्लास थी और मुख्यमंत्री के आने से, इसी बात पे हम लोग बात करने आए प्रदेश महासचिव हेमंत कुमार आरएलजेडी से। तो आपने सुना, ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहे deswanews। Prachi की रिपोर्ट, patna. धन्यवाद।